हे व्हाट्सअप गाइस कैसे हो आप लोग? हम फिर वापस आ गए आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। तो दोस्तों, Pakistan media भारत की तारीफ कर रहा है, बोल रहा है कि भारत ने कोरोना वैक्सीन के लिए कुछ अलग तैयारी की है। आप आगे देखेंगे रॉब क्लासरा ने किस तरह एक्सप्लेन किया है कि भारत ने कोरोना वैक्सीन अगर दुनिया में कहीं पे भी प्रोड्यूस होती है तो भारत में कितनी जल्दी आ जाएगी और वैक्सीनेशन कितना जल्दी होगा भारत में निचले लेवल तक। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले रॉब क्लासरा का वीडियो देखते हैं, फिर इस वीडियो के बारे में बात करते हैं।
करवा लिया। सो वो ये फरमा रहे हैं जनाब कि उनको वैक्सीन क्यों पहले मिलेगी? दो रीज़न की वजह से वो बुक करवा चुके हैं, उन्होंने ख़रीद ली है, उन्होंने उस पर पैसा इन्वेस्टमेंट कर लिया नंबर वन। सो हमारा हमारा हमारे कोई आर्डर्स नहीं है, ना हमने उनको अप्रोच किया, ना हमने उनसे बातचीत की, ना हमने कहा जी हमें भी कोई थोड़ा सा झोंगा मिल सकता है, गरीब यतीम शोधे मस्कीन, हम भी अल्लाह रास्ते इधर रहते हैं।
हम्म।
बाईस करोड़ बहुत बड़ी आबादी है।
वैसे भी हर जगह हाथ जोड़ ले जोड़ लेते हैं।
वो ये ना हाथ जोड़ के मिन्नत तरला करके किसी की दाढ़ी पे हाथ लगाओ, किसी के पाँव पकड़ो, किसी को कोई थोड़ी सी दुआई दो कि खुदा का खौफ करें।
हम्म। हम्म।
बाईस करोड़ लोग आपके इस खित्ते में भी रहते हैं यहाँ पे। उन्होंने कहा जनाब कि ना हमने किसी से राब्ता किया, ना किसी से अप्रोच किया, क्योंकि ये वैक्सीन हमें मिल ही नहीं सकती। पहली वजह ये हुई कि एडवांस वर्ल्ड ने खरीद ली है, जिसके पास पैसा था, रिसोर्सेज उन्होंने खरीद लिए, इन्होंने कोशिश नहीं की, नंबर वन। दूसरी रीजनिंग जिस पर पाकिस्तानी कौम इस वक्त बड़ी मुतमिन हो जाएगी, लेकिन साथ में जब मैं भारत का बताऊंगा कि भारत क्या अरेंज कर रहा है, तो थोड़ा सा आपका मुतमिनपन आपको पता चलेगा कि शहरियों की कदर कैसे करते हैं।
कि हम कहाँ जा रहे हैं? हम्म।
उस पर ये फरमाते हैं कि जनाब हम अगर हम क्या करते हैं या 80 दर्जे माइनस उस पर उस पर दर्जा हरारत पे इसको स्टोर करना है, हमारे पास लॉजिस्टिक सपोर्ट नहीं है, मीन्स कि हमारे पास अरेंजमेंट्स भी नहीं है।
हम्म।
अगर हम ले लेते वैक्सीन हमें मिल भी जाती, हमने सौदा कर भी लिया होता, हमने मतलब दो उस पर कहते हैं गंदम के लिए दो ढाई बिलियन डॉलर हमने दे दिए उनको, उनको रूसी किसानों को, इंसानों की जान बचाने के लिए हमने दो ढाई बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट नहीं की कि जहाँ बाईस करोड़ लोग रहते हैं यहाँ पे।
हम्म। हम स्टोर कहाँ करते? रूस को। हम्म। हम्म।
अगर वो हम कर भी लेते तो फ़ायदा कोई नहीं था। क्यों नहीं फ़ायदा था? आप ये कैबिनेट में सुने, ये कैबिनेट की गुफ्तगू हो रही है। उन्होंने फ़ायदा इसलिए नहीं था कि हमारे पास स्टोरेज की वो नहीं है, हमारे पास लॉजिस्टिक नहीं है, हमारे पास इक्विपमेंट्स भी नहीं है।
कोई मीन नहीं है स्टोर करने का। हम्म।
एंड क्या हुआ मेरे साहब, कहानी लंबी होगी ज़रा। उसके बाद तमाम ने कहा, उन्होंने कहा जी इसका फिर क्या हल है। उसके बाद सारे मुतमईन हुए, एक ही हल निकाला गया जिसकी तकरीर आज इमरान खान साहब ने की है। सोशल डिस्टेंसिंग करें, हाथ ना मिलाएं, ये फंक्शन मत करें, मास्क पहने।
मास्क पहने।
ये ये बाईस करोड़ पाकिस्तानी के लिए ये मैसेज आया है कैबिनेट के हाईएस्ट फोरम से। एक साल से हम फंसे हुए हैं, पूरी दुनिया ये अप्रोचेस कर रही है, कोई कोई आके अपने अरेंजमेंट्स करने की कोशिश कर रही है।
हम्म।
मीन वेल में मैंने बैठ के जब ये चीज़ें देखी, उन्होंने कहा जनाब कि हम आपको कुछ नहीं कर सकते। वो कहना कि कहते हैं जागते रहना साढ़े ना रहना, ये कैबिनेट का मैसेज
हाँ।
मैं रिपीट रिपीट कर दूं, आपने शायद ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद ये बात करते हैं।
है।
ये टीजर मैं छोड़ जाता हूँ, मैं छोड़ता हूँ।
मैंने भी आपको इंडिया का भी बताना कि इंडिया में क्या है।
ये मैं खुद डर गया हूँ सुन के आपके इस वक्त पूरी दुनिया में ये आ रही है कि कोरोना की दवाई निकल, वैक्सीन निकल आई है 90 परसेंट नाइन्टी फाइव परसेंट के दरमियान में उसकी इफिशियंसी रिजल्ट्स आ रहे हैं।
हाँ। उसके रिजल्ट्स आ रहे हैं। हम्म।
और आप ये कह रहे हैं कि कैबिनेट में ये डिस्कस हुआ कि हम वो लोगों को ये उम्मीद ही ना रखें कि हमारे पास वो
नो
वैक्सीन आएगी।
वैक्सीन आ रही है, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट ने कोई किसी किस्म की उस पर इन्वेस्टमेंट नहीं की और हमारे पास वो दवाई नहीं आ रही, ये आप कह रहे हैं।
एग्जैक्टली उन्होंने बड़ा क्लियर ये मैसेज दिया है कैबिनेट से कि।
ये ये वक्फे के बाद करते हैं।
पाकिस्तानियों को वैक्सीन नहीं मिलेगी। इस पे ब्रेक के बाद ही बात करेंगे, साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन, मैं क्लास आपकी बात ज़रा एक दफ़ा रिपीट कर दूं क्योंकि मुझे हज़म नहीं हो रही है। वो वैक्सीन कोरोना की जिस पे पूरी दुनिया उम्मीद लगाए बैठी है, वो पाकिस्तानियों को नहीं मिलने जा रही है क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने हाथ उठा दिए हैं। मैं सही कह रही हूँ क्लास साहब?
बिल्कुल सही कह रही हैं।
और इंडिया क्या कर रहा है?
इंडिया क्या कर रहा है? अब स्टोरी है, बहुत सारे लोग इसको बाई करेंगे, जो इनके वजीर भी कल पे आके ट्वीट भी ट्वीट भी करेंगे और हमें समझाएंगे कि भाई साहब हम थर्ड वर्ल्ड के कंट्रीज़ हैं, लिहाजा हम कहाँ पे अस्सी दर्जे की ये वैक्सीन को वो पहले से लोगों को कैल कर ले।
हम्म
यहाँ पे आपको पता अल्लाह तवक्कुल बड़ी चलती है, इसलिए वो कैल हो भी जाएगी बाईस करोड़ के वहाँ
हम्म
ये वैसे मैं क्लैरिफाई कर दूं कि ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, ये जिन्होंने कैबिनेट में अगर बना दिया है, इसकी वेरियस रिपोर्ट्स जो आ, आ रही हैं वो ये है कि कुछ डिपेंड करता है कि कौन सी वैक्सीन है, कौन बना रहा है, उसको कैसे रखना है। आठ डिग्री से लेके पचास और अस्सी माइनस तक जो है ना
और अस्सी
डिफरेंट टेम्परेचर।
उसकी स्टोरेज होती है।
हम्म
मगर ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है कि एक न्यूक्लियर कंट्री जो है वो इसको स्टोर नहीं कर सकता।
हम्म
स्टोर नहीं कर सकता। अब इन्होंने तो खड़ दिए हैं, अल्लाह जाने तो उसके बाद अवाम जाने, अपना अल्लाह तवक्कुल पे छोड़ दिया उन्होंने, ख़त्म होगी बहस वहाँ पे।
अल्लाह तवक्कल। हम्म हम्म
इंडिया क्या कर रहे हैं सर? थोड़ी सी मैंने वहाँ मैं research डाली अगेन, क्योंकि हम सारी चीज़ें इंडिया के साथ मैच करते हैं, मुकाबला डालते हैं, इंडिया ने ये किया तो हमने ये किया, वो कहते हैं पाकिस्तान ने ये किया तो हमने किया, बहत्तर साल से मुकाबला चल रहा है, अब यहाँ मुकाबला नहीं हो रहा।
अब ये भी कर लेते हैं।
इंडिया ने क्या किया, मैंने उनकी उनकी ये हेल्थ मिनिस्ट्री के फिगर्स देख रहा था, जो ही उन्हें पता चला है कि इसकी इसकी वैक्सीन वगैरह है, पहले तो ख़ुद भी उन्होंने लोकली तौर पर कोशिशें की हैं, कुछ दो चार ट्रायल कामयाब भी हुए हैं उनके, या एशिया में दो मुल्क ही थे, या चाइनीज़ से जो इस पर काम कर रहे थे या इंडियन से वो इस पर काम कर रहे थे, उनकी फार्मास्यूटिकल उनकी जो research एंड डेवलपमेंट है इंडिया की वो ये बहुत आगे है उसमें।
हम्म
ये अगर पाकिस्तान बहुत सारी वहाँ से इंपोर्ट करता है, वहाँ से ड्रग्स वगैरह जो हैं। अब उन्होंने कहा है कि हमने उस कंपनी से राब्ता किया है जिस कंपनी ने ये ड्रग्स बनाई है, वैक्सीन बनाई है, दोनों से,
दोनों कंपनी से जो ए, एक फाइजर से भी और बायो एन टेक जो दूसरी कंपनी है, उन दोनों से।
हम्म
उन दोनों को हमने कहा है कि जनाब कि इस खित्ते में डेढ़ अरब ये रहते हैं, लोग रहते हैं इस मुल्क में, हमें उनकी जानों की फ़िक्र है, हमारे शहरी हैं, हमसे बात करें कितने पैसे लेने हैं, कितने हमने आपको फंडिंग करनी है और कितनी वैक्सीन हमें कैसे मिल सकती है। अब उसके दो चार ऑप्शन वो ज़ेर गौर हैं कि वो अगेन वैक्सीन इंडिया में प्रोड्यूस कर सकते हैं अगर उनके साथ कोई म्यूचुअली एग्रीमेंट कर लेते हैं, अपने अपने जो आपकी वो जो भी हैं फार्मूले हैं या वट एवर हैं उनको पेमेंट करें, उसके बदले में उसके अगेन ये एक्सचेंज उसको ड्रग कंपनी को कि फार्मूला हमें दें या जो भी उसके जो उसके हैं, अब उसके उसके टेक्निकल जो पॉइंट्स हैं वो करके उन्होंने कहा जी हम उनके साथ राब्ते में हैं।
हम्म कोई एग्रीमेंट ऐसा हो जाता है। हम्म हम्म डील। हम्म जो भी आपस में डील तय होती है। हम्म
वहाँ की हुकूमत ने हाथ नहीं खड़े किए कि भाई साहब हम थर्ड वर्ल्ड के कंट्रीज़ हैं, हमारे पास ना पैसे हैं, ना हमारे पास कोई कोई अप्रोच है, ना हमारे पास कोई उसको एटी दर्जे की करने की क्या है।
they working on it. हम्म बिल्कुल।
पूछा क्या उनसे सर कि एटी दर्जे की जो बात की जा रही है, वही सवाल जो कैबिनेट में जो लोगों को घुमा दिया कि अस्सी दर्जे पे तो हम नहीं कर सकते।
हम स्टोर नहीं कर सकते।
उन्होंने कहा जनाब हम लॉजिस्टिक में भी काम कर रहे हैं, ये लॉजिस्टिक ये होती हैं, हम लॉजिस्टिक में भी काम कर रहे हैं और इसको भी हम इंश्योर करेंगे कि हम इसको कैसे प्रिजर्व करके लोगों तक पहुंचाएं। अगला सवाल हुआ उससे हेल्थ मिनिस्ट्री के ऑफिशियल जो हैं, जो इस पूरे मामले को देख रहे हैं, उन्होंने कहा भाई साहब हमें यह खतरा है कि जो शहरों में लोग रहते हैं ना, मेट्रो में बाबूज हमारी तरह के टाई कोट पहने जो अफोर्ड कर सकते हैं, तो आप इनको पहले लगाएंगे, आप वैक्सीन देंगे, और जो गरीब गुरबा जो हैं स्लम्स में रहते हैं, देहातों में रहते हैं, उनका क्या बंदोबस्त होगा?
वो पीछे रह जाएंगे।
मतलब ये है कि जो बड़े लोग हैं अफोर्ड कर सकते हैं, पैसे वाले हैं, वो तो ले लेंगे। उसका उन्होंने जवाब दिया कि रियासत जो है वो अपने शहरियों के दरमियान इम्तियाज़ नहीं करती। ये हम बिल्कुल नहीं करेंगे कि शहरियों को पहले दें और देहातों को बाद में दें, स्लम्स वालों को न दें। जो ही है कि हमारे पास, और उन्होंने उसकी डेट्स भी दी हैं प्रोजेक्टेड
वे उनका उन्होंने प्लान बना लिया हुआ है कि अगर ये जब वैक्सीन कभी आएगी तो इसको कैसे लगाना है, कहाँ कहाँ पे जाना है, गांव में कैसे जाएगी, शहर में कैसे जाएगी, और उसका सारा तरीकाकार एक जो है वो जो प्लान है ना, प्लान बना हुआ है इंडिया में।
डिस्ट्रीब्यूशन कैसी होगी? हम्म प्लान। हम्म
इंडिया में। और उन्होंने कहा डेट दे रहे हैं, वो कहते हैं अगली अर्ली नेक्स्ट ईयर जो है हम ये ये कोशिश की जा रही है अर्ली नेक्स्ट ईयर से ये सारी वहाँ की वहाँ शुरू हो जानी चाहिए। मुझे याद आ गया, अब बात थोड़ी सी और साइड पे चली गई कि ये प्रिंस करीम आगा खान जो हैं सेकंड, इनकी मैं ऑटोबायोग्राफी पढ़ रहा था, बड़ी खूबसूरत ऑटोबायोग्राफी है।
हम्म
उनके दौर में भी मेरा ख्याल अठारह सौ बयानवे या समथिंग में जब अंग्रेज़ यहाँ पे था उस वक्त भी वबा आई थी, इसी तरीके की यहाँ पे भी आई हुई थी, पेंडेमिक आया था। अंग्रेज़ों ने यहाँ पे वैक्सीनेशन जी यहाँ पे आया था, वो उसका उनका इंपोर्ट हो के यहाँ पे आया था जहाज़ों के ज़रिए बला बला।
स्पेनिश फ्लू जब आया था,
हम्म
उस वक्त भी अंग्रेज़ों ने यहाँ के लोगों के लिए, वो जो बाहर से आए हुए थे, उन्होंने इंश्योर करवाई थी वैक्सीनेशन यहाँ के लोगों को कराने के। लोग उस वक्त भी नहीं करवा रहे थे, लोगों को उस वक्त भी डाउट है कि मुसलमानों के खिलाफ हमारे खिलाफ बहुत बड़ी साजिश है।
अच्छा।
सबसे ज़्यादा रजिस्ट भी उस वक्त हमारे ही तबकात कर रहे थे, हमारे ही मजहबी कर रहे थे, वैक्सीनेशन हराम है, नहीं लेनी नहीं करनी।
हम्म सर लास्ट वन मिनट है। हम्म
अंग्रेज़ों ने वहाँ से अठारह सौ बयानवे या अठारह सौ छियानवे में हिंदुस्तानियों के लिए जो हम भी थे, उन्होंने अरेंज करवा ली थी वैक्सीन। इमरान खान साहब
हम ना अरेंज करा सके।
I
आमिर साहब
इक्कीसवीं में कह रहे हैं नहीं कर सकते
am sure I am I am I am sure कि असद उमर साहब की इसके लिए एक्सप्लेनेशन होनी चाहिए और वो हमारे साथ कल शेयर करेंगे, क्योंकि मेरा ये तासुर था पहले कि जो चाइना वैक्सीन जो बना रहा था तो हमें उन्होंने दान करने का ये दिया हुआ था इंडिया कि जनाब ये हमसे अगर निकल गई तो जो जिन मुल्कों को दी जाएगी उनमें पाकिस्तान भी शामिल था।
लास्ट वन मिनट है। हम्म पहले नंबर होगा। हम्म
पर इसके अंदर अगर हम अफोर्ड भी नहीं कर सकते, अगर पैसे नहीं हैं, तो मेरा ख्याल हमें एफर्ट गवर्नमेंट को नज़र आना चाहिए, क्योंकि दुनिया भर में ये अपील की जा रही है कि जनाब ये अमीरों और अमीर मुल्कों के लिए नहीं है, एशिया और अफगानिस्तान में भी इसके टेस्ट किए जाएँ कि वहाँ पर इसकी क्या इफेक्टिवनेस।
सबके लिए।
कि पाकिस्तान कितना सीरियस है वैक्सीनेशन को लेकर। पाकिस्तान अभी तक किसी भी तरीके से कोई प्लानिंग ही नहीं की है पाकिस्तान में जो लगभग 30 करोड़ लोग हैं उनके वैक्सीनेशन को लेकर। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बोल दिया है कि आप मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग करें, यही उपाय है हमारे पास, हम वैक्सीनेशन नहीं करा पाएंगे। आपने इस वीडियो में क्लियरली सुन लिया है। पाकिस्तान के पत्रकार रॉब क्लासरा भारत का उदाहरण देते हुए बता रहे हैं कि भारत ने कितनी अच्छी तैयारी की है। अगर कोरोना वैक्सीन कहीं पर भी बनती है तो भारत उससे डायरेक्टली डील करेगा और बोलेगा कि हमारे पास 150 करोड़ लोग हैं, ऐसा रॉब क्लासरा ने बोला है। 150 करोड़ लोग हैं, उनके लिए हमें वैक्सीनेशन चाहिए है। तो आप समझ सकते हैं कि भारत कितना सीरियस है, ऐसा रॉब क्लासरा बोल रहे हैं। हालांकि रॉब क्लासरा ने एक बात और बोली है कि भारत और चीन एशिया के मात्र इकलौते देश थे जो वैक्सीनेशन और वैक्सीन को लेकर काम कर रहे थे और इनके वैक्सीन लगभग थर्ड ट्रायल में पहुंच गए हैं, तो ये अपनी खुद भी वैक्सीन प्रोड्यूस कर लेंगे जल्द से जल्द। तो और पाकिस्तान में जो अभी दो नई वैक्सीन बनी है उनको स्टोरेज करने की भी कैपेबिलिटी नहीं है। हालांकि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर कंट्री है, लेकिन उसके पास ऐसा कोई स्टोरेज सिस्टम नहीं है जहां पर वो माइनस एटी डिग्री या minus twenty degree temperature provide करा सके। ये पाकिस्तान के लिए बहुत शर्म की बात है। पाकिस्तान एक न्यूक्लियर कंट्री है, लेकिन पाकिस्तान अपने देश में माइनस एटी डिग्री का एक स्टोरेज सिस्टम प्रोवाइड नहीं करा पा रहा है। ये पाकिस्तान अपने बड़े शहरों में बोल रहा है, जबकि भारत में ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है छोटे शहरों में, आपको पता है, लेकिन पाकिस्तान ने ये सीधे बोल दिया कि हमारे पास ऐसी कई, कोई कैपेबिलिटी नहीं है। तो दोस्तों, रॉब क्लासरा ने क्लियरली बताया भारत की हेल्थ मिनिस्ट्री का हवाला देते हुए कि भारत की हेल्थ मिनिस-, हेल्थ मिनिस्ट्री ने क्लियरली जो आगे के प्लान बनाए हैं कैसे वैक्सीनेशन होगा, ये वैक्सीन केवल बड़े बड़े लोगों को नहीं।